कि या थी सब्ची आर जिनू हर कोई खाना पसंद नहीं करदा। पर जेकर ऐसे कि यदे नरम नरम कोफ्ते बनाय जानना मसाले दार वदीया जाये के दर ते हर कोई यदू खाना पसंद करेगा। जे कर रेसीपी चंगी लगे ता प्लीज वीडियो नू लाइक और शेयर जरूर करें हो जी ते प्लीज मेनू सपोर्ट भी जरूर करें हो मेरे चैनल पंजाबी वैज मसाला नू सब्सक्राइब करके ते नाल ही बैल आइकन नू भी प्रेस करने ना पूले हो जी ते कोफ्ते आदी सबजी बनान वासते मैथे लेयाए 500 ग्राम एकदम ताजा किया कि ये नू में तोके ते फिर छेले लेया है और चिलन तो बाद ना एक वरी फिर तो तो लेया है और कटके दो पोर्शन ची डिवाइड कर लेया है ताकि अराम नल कद्दूकस हो सके कि ये नू कद्दूकस करने वासते ना इत्थे अपन नॉर्मल वाला कद्दूकस लेना है ना ते जादा मोटा होगे ते ना ही जादा ब्रीक वाला जे करते किया सॉफ्ट है ना भी एदे मुलैम ने बड़े बड़े नहीं है ता पूरा किया कद्दूकस करने ना ते बार तो आपको पानी काफी नहीं पावांगे जड़ा हरावला हिसा होंदा है ना उन्नुही कद्दू कास करांगे बस ते कोफटे जड़ी में तो अनुए दसन जा रही है ना एदे विच कोफटे इने स्वादी ते नरम बांदे रहें ना कि बना के ज़गो तो उसी खाओगे ना अपना पूरा पानी नहीं निचोड़ांगे थोड़ा पानी की एदे अंदर ही रहन देना है थोड़ा पानी रहन देना है थोड़ा पानी रहन दमांगे ना ते कोफटे ने जड़े बहुत ही वधिया बननगे बिल्कुल नरम नरम ते जे करते सारा पानी नहीं निचोड़ हुंदा है ता एदा यूज सब जीच करांगे या आटा गुनन वीच एदा यूज में तो अनू बाद रीच दसांगी ते हुन एदे वीच पाऊंगे बिल्कुल बरी कटेया होया एक छोटा जया प्याज ते हुन वेखो जी एथे मैं ले रही है अद्रक हरी मिर्च और लसन दरदरा जया पेस्ट एदे वीचो एक चमच पारके में दे वीच पा रही है ते बाकी दा जड़ा बचया है नो ग्रेवी वस्ते राख ले आए ते एक इंच दरक छेसा तूरिया लसन दिया चार पंजरीया मिर्चानू में दरदरा ग्राइन कार ले आए ते हून रेखो ज करश कीती होई कसूरी में थी चोथा चमच अजवायन एक चोटा चमच साबत तनिया एक चोटा चमच सौंफ सौंफ एदे वीच जरूर पायोजी एदा फ्लेवर जड़ा है ना बहुत ही आंदा कोफतें विचो ते नाल ही पामांगे अद्दा चोटा चमच हल्दी अद्द चमच लाल मिर्चा चोथा कुच अद्द गरम मसाला ते अद्द चोटा चमच तनिया पॉडडर यानि के पीसे आया तनिया मसाले ता में एदे विच पादेटेने पर लून नहीं पाया है लून बिलकुल लास्ट बिच पाना है ते हुन एदे विच आप। मच पामांगे में मिक्सेड करनी की थोड़ा का डागाय की चंगी तिरह जड़े कई गई युझ वदीया बाइंडिंग आगई है ते मैं अधे ना जड़ा कोफने दा मिक्षर रान वास्ते अध्दा किलो की ऐधे विच अध्दा कप वेशंदी वरतों किती है कि तुसी युझ अधे गाल nोट किती है कि मैं अधे विच पानी हो लून में तरकों छोंते निसे नहीं जो ai BEN С Sergeant, में उसमिक्यक परफ्टस बिलकों त्यार करें तो भरोड़ना चुर्पकेदी थे नहीं बनाने हैं करकोपों, जिताता कॉट और भर्र्बेलब के ःध की और मिक्सरें थे उनीहां सानुआ धैसल हैं पहला पहला तो अनुलगेगा कि ये मिक्षर गिल्ला गिल्ला है, ते गिल्ला मिक्षर वेक के होर बेसन ना पायो जी, ओ सिर्फ गिल्ला लगदा है, पर फ्राई होके ना कोफते वदिया बननगे, ते सारे मिक्षर दे बॉल बना के मैं ते त्यार कार लेने, ते हुन आप वीजियाल मीडियूम गर्म कोुकेयाया थे गयास मिडियूम गर्म हो चुक यहाई । यह की आपने según एक एक और रेना नौहास पर अपर को एक Vaizade undertaking ऑनल मेरा मतलब है कि आया पाईंका मेडूम आइच बाल गर्म नहीं देल बाद गोना चाहें। नीटा है गरम गरम तेल बीच फ्राइब के उपरो ज्यादा डार्क आज़ानगे। और अंधरों कच्छ जराय जानगे और वेशंदा कच्छा स्वाद आयेगा। इस करके आपा एना नू मीडियम गरम तेल ते मीडियम फ्लेम ते ही फ्राई करना है बड़े अराम नल और हां एक गाल हो और की तेल च पान तो बाद ना इना इकदम नहीं पलटना है आपा नहीं तो टुट जानगे तो इना च तेल पार जाएगा ते जदो एक साइड तो फ्राई होके थोड़े जे सैठ हो जानगे ना ओ तो इना दी साइड बदल दमांगे और ऐसे तरह ही उलट दे पुलट दे होए एनानू वदिया जे गोल्डन प्राउन कलर आन ता कपा फ्राई कार लमांगे उलट पुलट कार दे होए जदो ए चंगी तरह सेक जान पाक जान वदिया जे गोल्डन प्राउन कलर च आजान ता इनानू तेल जो कार लमांगे बहुत ही बदिया पाक गयने और रंगत भी वेखो जी आई है ना इकतम परफेक्ट बहुत ही बदिया तेहुन बाकी दे बचो है मिक्सर दे कोफते भी मीडियम करम तेल वीच मीडियम फ्लेम ते फ्राई कार लमांगे और फ्राई होन तो बाद दूसरा प्रागा भी तेल चो कार ले आए मैं अथे देखो ते फ्राई होके ना इकतम परफेक्ट गलर आया है कोफते आदा और यह पक्के भी बहुत ही बदिया ने उप्रों ते यह थोड़े जे क्रिस्पी ने और अंदरों एकदम नरम नरम ने ते हून आप पाई ना दी बनावांगे सबजी ते सबजी बना नवासते ना एथे लवांगे एक कडाई ते कडाई दे वीच पावांगे 3-4 बड़ी चमश तेल तेल में अथे ओही ले आए जिदे वीच आपकोफते फ्राई किते ने न ओही वाला तेल पहला तो इस गरम ह यह दाल चीनी टुकडा दो तिन लॉंग और एक छोटा जया चंब में जी रेदा इनना सार यह चीजानों कठा ही गरम तेल विच पादमांगे इनना गरम तेल विच चंगी तरह तडका लेना है जंगी तरह तड़केगा न ते इनना वदी अजय अजय फ्लेवर तेल विच आ ते जदो प्याज पंजा परसेंट तक पाक जाएगा ना ता आप आप आएदे वीच पाँगे हरिया मिर्चा लसन और अद्रक दा दर्दरा जा पेस्ट कोफ्तियां दा मिक्सेर बुनांदे हुए जड़ा पेस्ट अपा बचा के रख्या थी ना अद्रक लसन रिमिच दा पेस्ट नू प्याज दिनाल मिक्स कारके चंगी तरा पका लेना है ते हुण मैंनू टाक के मीडियम फ्लेम ते पक्कन वासते राख देता है तकरीबन तेन को मिंट तक पकान तो बाद तुसी वेख रहे हो ना एजो टमाटर निया पहला ना लो काफी पाक गए ने ते जा जहाड़ नु चंगी तरा नल मिक्स कारके अद्धा कुमिंट तक फेर तो पकालवाँगे और फेर अद्धा कुमिंट तक पककन तो बाद तुसी वेख सागदे हो कि मसाला चंगी तरा नल पक गया है ते पहले नालो गडावी हो गया है ते दे विच्चो तेल भी वखर यानिके सबजी वास्ते साड़ा मसाला यां तड़का पूरी तरा तिहार है तेहुन आप आप आए देवीच पावांगे दो बड़े चमच पारके फेटेया होया ताजा दही ताजा यानिके दही खटा नहीं होना चाहिए दही नूँ छेती नाल मिक्स कार दो आँगे छेती पारी हैं दही और पाणी नूँ मिक्स कारके एक कद्दा मिंटता कापा पकाके फेर एदे वीच पावांगे दो काप पानी रेखो जी ये थे पानी ना तुसी अपनी स्वाध्य मुताबिक पालो ओ गाड़ी या पतली जिस्तना दी ग्रेवी तुसी खाना पसंद कार देयो ना ओसी साबनाल पानी पालो ओ किसे नूँ गाड़ी ग्रेवी चंगी लाग दिये ते किसे नूँ पतली है ना ते मैं थे नॉर्मल कंसिस्टेंसी वाली ग्रेवी वास्ते दो काप पानी पाया आया ये ते हुन टाकके ते एक तो डेढ़ मिंट ता काप पाय नू पकाल मां थी एना सारे नूँ चंगी तरा मिक्स करन तो बाद हुन ऐसाधी ग्रेवी हो गई एकदम त्यार ते हुन ऐस स्टेस ते ऐस वदिया जी पक्की होई ग्रेवी देवीच पामांगे नरम नरम कोफते ते कोफते पान तो बाद एना नूना फेर तो एक तो डेढ़ मिंट तक पकाना है एदे नाल ग्रेवी जारे कोफते चंगी तरा रास मिच जाएगी और कोफते होर साफ्ट हो जानगे ते बस एक डेढ़ मिनट तक पकान तो बाद हुन वेखो जी एदी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है है ना वदिया ग्रेवी बन गई ते हुन गैस दी फ्ले पूड़ी पराठे फुलके नाल या चॉला नाल सर्व करो जी बहुत ही स्वादी लाग दिया ते वीडियो देखन दा रसारेयां दा बहुत बहुत ता अन्वाज जी छेती ही मिल देयां एक होर नवी रेसिपी देनाल सत च्रेया काल